आपके अपने चैनल इंटीग्रेटिव लगनिंग जहां हमारी स्वेच आप सब तक बहते ही एजुकेशन को पहुंचाने की होती है जैसा ककी ज drukkv Eman का ज़्जाम मस्देक के जितना इंपोर्टेंज जे में Yo! की एंपोर्टेंज आप करेंगे। हम आदे तक हमारे साथ बने रहो चलो अब जीदेर के इस वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं तो सबस्क्राइब यह कि मोज़ें लेकर जानते होगे कि कि तुम्हें पीछे हो सकता है तुम्हें बात बता ही होगा इसलिए तुम्हें ध्यान दे रहा है निगेटिव मांक कि तुम्हें कम से कम करनी है इसका दगला फायदा यह है कि हर टॉपिक से विर्याटिव कोश्ण देखने को मिल जाते हैं जिसे का तुम्हारा कॉंसे पॉर्ट कॉंसे चर्टर में ज्यादा टाइम लग रहा है और एक्जाम में तुम्हारा प्रफर प्लैनिंग होता है तुम्हारा प्रफर माइंड से और तुम्हें कैसे टेस्ट देना है और उसको पर बात कर लेते हैं जैसा कि ज्यादा टाइम नहीं बात की है तो तुम्हें करना है कि maximum तुम्हारा कोई topic weak है तो तुम्हें टेस्ट देखे उस topic का विक टेस्ट देखके उसको इंप्रूव कर सकते हैं जैसे कि पहले भी बतायाएं कि टेस्ट कापी अच्छा तरीका होता है किसी concept को इंप्रूव करने के लिए तो तुम्हें full test ज्यादा से ज्यादा और physics और math में stronger portion है तुम उसको पहले अटेम्ट करो लास्ट में weaker portion को attempt करो इसके अलावा टेस्ट देने के बाद तुम उसको analyze करने का फाइदा बहुत ज्यादा है अनलाइज करो कि तुम कितना negative कर रहे हो तुम कितने silly mistakes कर रहे हो कि subject में कितना time दे रहे हो इन सारी चीजों का पायता तुम्हें exam में देखने को मिलता है और अगर possible हो तो try करो कि जिस time में Jman का paper होता है तो उसके पहले भी ट्राइब करो कि Jman का paper जिस time में तुम टेस्ट दो ताकि तुम्हें आदत हो या test paper देने की इसके बाद बात करते हैं कि आखिर frequency क्या होनी चाहिए तुम्हारी test paper की तो अब तुम जाने चोगे होगी test का कितना importance है तो तुम्हें test कैसे देना है जोलों बात करेते हैं कि frequency क्या होनी चाहिए तो अभी तुम्हें क्या करना है कि तुम्हें टॉपिक पढ़ना चैप्टर पढ़ना उनका चैप्टर वाइस test देते रहना है और वीक में जैसे पहले ही बता है जो जो बाते बताई गई है उनको ध्यान रखे तुम्हें test को देना है और LIS भी करना है तो इस वीडियो में बस यहीं तक जेए में में physics, chemistry और mathematics से आने वाले जो important chapters हैं उन chapters के उपर अल्रेडी हमने हमारे चानल पर वीडियो अप्लोड कर दिया है इस वीडियो एदुकेशनल कॉंटेंट तब तक के लिए thank you and all the very best